Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं Calciquick D3 shots के बारे में। तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन शॉट्स को आप किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ कर सकते हैं, इन शॉट्स को लेने से आपकी बॉडी पर क्या क्या Side-effects हो सकते हैं, इनको यूज़ करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए और इनको लेने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है। तो गाइज इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइज चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमें पूरा बॉक्स देखने को मिलता है। इसके अंदर हमें फोर शॉर्ट्स देखने को मिलते हैं, जिस एक शॉर्ट्स का प्राइस एट्टी सिक्स रुपीज़ है। और ये Calciquick D3 shot जो है डॉक्टर मोरपेन का बनाया हुआ ब्रांड है और इसके अंदर vitamin D3 sixty thousand I U होता है और ये एक शॉट फाइव एम एल क्वान्टिटी के अंदर होता है। तो गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं इस शॉट के Uses के बारे में। इन शॉट्स को आप किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इन शॉट्स को आप न्यूट्रिशन की कमी में यूज़ कर सकते हैं, विटामिन डी थ्री की कमी में यूज़ कर सकते हैं, ओस्टोपीनिया की प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं, रिकेट्स की प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं। रिकेट्स मतलब ये होता है जो आपका शरीर है वो सूखने लगता है। और लास्ट वन है जॉइंट्स पेन। जब विटामिन डी थ्री की कमी होती है तो उसमें हमारे जॉइंट्स पेन होने लगते हैं। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इन शॉट्स को यूज़ करने से आपकी बॉडी पर क्या-क्या Side-effects हो सकते हैं। तो गाइस इस शॉट को यूज़ करने से आपको हेडेक हो सकता है, लूज मोशन हो सकते हैं, वोमिटिंग हो सकती है, फोटोफोबिया की प्रॉब्लम हो सकती है और चिड़चिड़ापन भी महसूस हो सकता है। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके Precautions के बारे में। इनको यूज़ करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। जैसे कि अगर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, लीवर की प्रॉब्लम हो, किडनी की प्रॉब्लम हो, आप प्रेग्नेंट हो, फीडिंग कराते हो और ड्रग एलर्जी हो, मतलब कि इस शॉट में दिए गए सोल्ट से एलर्जी होना। अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो या फिर आपका इनमें से कोई भी ट्रीटमेंट चल रहा हो तो पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, फिर इस शॉट को यूज़ करें, क्योंकि डॉक्टर आपकी मेडिकल कंडीशंस देखकर इस शॉट को प्रेस्क्राइब करेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके डोजेस के बारे में। इस शॉट को लेने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? तो गाइस सिंपली मैं आपको बता दूं, एडल्ट्स इस एक शॉट को हफ्ते में एक बार कुछ खाने के बाद या नाश्ते के बाद इजीली ले सकते हैं और बच्चों से प्लीज़ इस शॉट को दूर रखें। दूसरा मैं आपको बताऊं, अगर आपके अंदर विटामिन डी थ्री की कमी इतनी नहीं है, थोड़ा सा लेवल डाउन है, तो आप इसे महीने में एक बार भी ले सकते हैं। और मैं तो यही कहूँगा कि धूप में ज़्यादा नहीं तो कम से कम पंद्रह से बीस मिनट डेली निकला करें, जिससे कि आपको ये Calciquick D3 shot जो है और विटामिन डी थ्री के जो कैप्सूल्स आते हैं उनको खाने की आपको नौबत ना आए। तो कोशिश कीजिए डेली विटामिन डी थ्री आप धूप से ही ले सकें। और दूसरा, दूध पीजिए रोज़, चाय को अवॉइड कीजिए। तो गाइस बस यही था इस Calciquick D3 shot के बारे में। अगर आपको इस शॉट से रिलेटेड अभी भी कोई भी डाउट है तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप हमसे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे भी बात कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको किसी भी पॉइंट पे अच्छी लगी हो तो या फिर आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करे बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and take care.